सब बहुत अच्छे होंगे अपना मद्ध प्रदेश सब इंजीनियर के लिए जो अपना नॉन टेकनिकल पूर्शन है उसके अंदर हिंदी का एक इंपोर्टन लेक्चर चैप्टर के नाम है हिंदी वर्ण माला ठीक है यहां से आपको मद्ध प्रदेश सब इंजीनियर के अंदर एक से दो नंबर के कोश्चन डायटली देखने को मिलेंगे बहुत इंपोर्टन है वैसे तो आप सबने इसको पढ़ा होगा शुरुवात काफी सारी लेक्चर पढ़ रखे होंगे यह चैप्टर अपने थोड़ा लाइट लिया हुआ था ठीक है पहले के लेक्चर में इसलिए अपने यहां पर इसे डिटेल के अंदर कवर कर रहे हैं तो स्टार्ट करते हैं क्या होती हिंदी हिंदी के प्रकार के अपनी भासा है और वर्ण मालक है वर्ण मालक को अगर समझते हैं तोड़कर देखते हैं तो वर्ण का मतलब होता है भासा की सबसे छोटी इकाई इसे धोनिया वर्ण कहते हैं किसी भासा की जो सबसे छोटी इकाई होती है ठीक है हम यहां पर किस भासा की बात कर रहे है हम यहां पर हिंदी बहासा की बात कर रहे हैं, ठीक है, हिंदी भासा आपके सलयवस में है, हम यहाँ पर हिंदी भासा की बात कर रहे हैं, उसकी जो सबसे छोटी इकाई है, उसे धोनिया वर्न कहते हैं, यह जो मैं पढ़ा रहा हूँ, इसकी पीडियाफ आपको अप्ली केसिन पर मिल जाएगी, आपको इस्टॉल कर लिजएगा, वहाँ पर आपको क्रेस कोर्स बैच के अंदर यह पीडियाफ मिल जाएगी, ठीक है, तो भासा की जो सबसे छोटी इकाई होती है, उसे धोनिया वर्न कहते हैं, किस भासा की बात कर रहा हूँ, मैं हिंदी भासा की, उससे समझने से पहले स भासा क्या है, देखो, तो यह जो भासा है न, यह भासा संस्कृत के भास सब्द से बनी हुई है, किस सब्द से बनी हुई है, भास सब्द से बनी हुई है, संस्कृत का एक वर्ड होता है भास, उस सब्द से मिल करके बनी हुई है आपकी यह भासा, जिसका अगर मैं सार्थ साहाठक ही काई होती ना किसी वी भासाञ के साहठक ही का WrestleMania का मतलब होते है जिसक निकाला जा सके ठीक है उसे बोलते हैं पनव थे क्या बोलते हैं वाक कि अगर जैसे ऐसे कुछ बोलना हें जैसे बोल जिसे मिलकर कि आपका भांसा बना है और इसकार्थ क्या होता है बोलना और भांसा की एक सार्था की काई होती जैसे कहते है अपन वाग वाग का एक छोटा सा अंग होता है उपवाग उपवाग का भी एक छोटा सा पार्थ होता है आपका पदबंद ठीक है मतलब वाग की क्या होती है आपकी वाक होती है फिर वाक का एक छोटा सभाग होता है एक छोटा हिस्सा होता है उपवाक क्या होता है एक हिस्सा होता है आपका उपवाक इसके बाद क्या आता है उपवाक की एक छोटी काई होती है जिसे अपन कहते है पद बंद क्या कहते है पद बंद इस पद बंद की भी एक छोटी काई होती जिसे कहते है अपन पद पद जैसे राम, काम यह सब एक छोटे पद होते हैं ठीके पद की भी छोटी काई होती है जिसे अपन कहते हैं अक्षर क्या कहते हैं जैसे अक्षर अगर मैं राम के एक्जांपल लेता हूं तो राम एक complete पद है लेकिन इसके अंदर जो रा है और माह यह एक अक्षर हो गए इस अक्षर की भी छोटी काई होती है जिसे अपन कहते हैं वर्ण क्या कहते हैं वर्ण इस अक्षर की भी छोटी काई होती जिसे अपन कहते हैं वर्ण और आज हम इसी वर्ण की बात करने वाले इस वर्ण को कभी-कभी आप ध्वनी भी सुनेंगे ठीक है जो मैं बोल रहा हूं जैसे मैंने बोला कि आ बोला या का बोला ठीक है तो जो मैं बोलता हूं इसका उचारित रूप क्या होता है ध्वनी होती है और उसका लिखित रूप आपका वर्ण कहलाता है तो अगर मैं यहाँ पास मैं का को लिख देता हूँ, यह आपका वर्ण हो गया, अगर मैं इसे उचारित कर रहा हूँ, यह धनी हो गई, ठेक है तो धनी हो गई, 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 उचारित रूप धनी है, सार्फक-अर्थ निकलता है उसे भी होत चोटी कहाई होती फिर पदवंध होता है अक्षर होता है फिर उपाइब होता है तो अगर सबसे छोटी काई के बात करोगे ठीक है जिसे बोलों कि न्यूव का एक एक इट इसे बोल दोनार कि पुरी बिल्डिंग बनी होई आपकी ठीक है अब बिल्डिंग तो कई सारी चीजों से कि बात लो तो आपके ब्रिग कहलाईगी या इसे ध्वनी य लिखी तुरोप 1 उच्चारी त्रूप ता आपका द्वनी कहलाता तो यह इसका कंप्रीट प्रोसेस अब है तो देखीए भासा की सबसे छोटी काई क्या है ध्वनी या वर्ण कहलाती है ध्वनी वर्ण का लिखीत रूप है इसे मेरं लिखीत रूप बेमाला को तो words के विवस्थित सम्हों को क्या कहते है अब वर्ड माला कहते हैं यहां तक कहांन के 조금 जिकति नहीं अब आगे देखिएगा अब यह वर्ड माला होती कितनी मानाख हिंदी बाद करते हैं। अगर करते हैं। मूलता है हिंदी में उच्छारण के अधार पर उच्छारण के अधार टोटल 45 इस के अधार पर लेकना बंटनगों लेखन की ले चासुन बन जाता पूंशन ले जाता है कि बोलने किया नहीं, चारन का अधार पर— तोटल वड्नों की संख्या 45 और लेखन के अधारपर टोटल वड्नों की संख्या 22 होती है 10 स्वर 3 स्वर 35 होते हैं और 4 संहिक्त विंजन होते हैं अभी बात करेंगी इस पर ठीक तेन यहां पास एक्स्ट्रा सhvart कौन से आ गए हैं यहां पी संयुक्त विंजन क्या है इनके बारे भीन थोड़ा से समझते हैं बाकी फिर हाल याद रखीे वामन हो थे जिसकें अंदर तीरह स्वड हैं 35 विंजन ओर चार सही उत्विंजन है और उचारण के अधार पर 10 और 35 कहां कड़ा है यहां तक कहां नहीं क्लियर है कोई डाउट नहीं ना चलो अब आगे देख थोड़ा स्वर को समझ लेते हैं यह आपके सामने स्वर लिखा हुआ है complete स्वर ठीक है क्या क्या आईए देखे इसको क्या क्या लिखा हुए हां क्या लिखा हुए आ आ ई ई उ उ फिर यह दिसी हो गया अगर मैं उचारण के अधार पर बात करता हूँ तो जो आपको यह ब्रैकेट के अंदर दिख रहे हैं न इनको उचारण के अधार पर सामिल नहीं किया जाता है ठीक है मतलब आ से ले करके आउ तक यह आपके उचारण के अधार पर 10 होते हैं आप गिन सकते हो नहीं यह 3, यह 3, 6 और यह आपके 4, 10 ठीक है 3, 3 और यह आपके 4, टोटल मिला कर किते होते हैं 10, तुए जो 10 होते हैं न यह U passenger के अधार पर हैं अगर इन 3 को ऌर मिला देढ़ें चैन हो गया और इनको और तिनthere लिखन लेखन के अधार पर टोटल कित्ठी हो जाता है रहा हो जाती है आगे चलेए क्या बात कर लेते हैं वेंजन की ठीक है वेंजन की बात कर लेते हैं बात करता है यह हमने बात कर्येर कितनी उप जिए होते कितनी थीके थीकिज यह वेसे 35 नीच फ्रसिक ड़ा इकलशked – 24 और चार और जोड़ जाते है उशक्हा यह भर मात कर लेकर हो सर पित दे ये बिसिकली दूइगुड बिंजन कहलाते हैं ताठा अड़ा और अड़ा यह हो गया टावर्ग टावर्ग के बाद को ताथा ताजना के कितो पड़ा आपने इसके बाद इसी तरीके से अगर देखें तो पावर्ग होता है पासलेकर के मातक अन्ता इस्था वर्ग होता है यारा लावा सा को अपन यारा लावा को अपन अन्ता इस्था वर्ग बोलते हैं यारा लावा एक होता है उस्म बर्ग इसको अपन क्या बोलते हैं उस्म बर्ग क्यों बोलते हैं इस अभी आएगा अब आपको परसान नहीं हो ना, उस्म बर्क क्यों बोलते हैं, उस्म इस परसी बर्क क्यों बोलते हैं, वो अभी सब अपन डीटेल में जब बेंजन का पढ़ेंगे ना, इसी लेक्चर में, तो समझ में आएगा, बस पढ़ लेज़े इसको अन्ताइस्था क्यों बोलते हैं, तो अन्ताइस था यार अलावा को बोलते हैं और उस्म, सा, सा, सा और हा ये जो चार होते हैं इनको अपन क्या बोलते हैं उस्म बर्ग बोलते हैं तो टोटल अखर देखा जाये तो होते हैं 33 दो जोड लेते हैं अपन जो दुईगुण है ठीक दुईगुण बेंजन है ने ज मες कुस्त है शयोक्त का या वह क्समीर देख सके हैं को यह आपके मुझके आपका कॉरस से बंदेख सकते ना अपको च्मया की बात करो सब्हक्स हैexplores यह तक हलंड कॉल रफ़ डियूंड को ऊडड़ा है अगर मैं इसको शिंपल ऐसे लिखता हूं आ अगर मैं जा लिखता हूं या कुछ भी लिखता हूं मैं जा लिखता हूं तो इसका मतलब यह कि इसके अंदर एक स्वर बैठा हुआ है जैसे आपने बोला का तो आ की सायंड आई न तो किसी भी वेंजन को उच्छारित करने के लिए आपको स्वरों का सहारा लेना पड़ता ह थैक है पर अपना जब इसको लिखते हैं तो अगर आपको उरिजनल सिर्फ वेंजन लिखना है तो आप ऐसे लिखेंगे जाकी नीचे रखलं तरल लगा देंगी इसका उच्छा बोलते हैं का मतलब सुध्ध विंजन का उसको और सा का मिष्टानawy संक्राइए ऐसोलिए ऐस तरीके से इसको बोलते हैंа संजी को 949 होगै ठीक है तो लेखन के आधार पर बामन होते हैं और वैसे अगर देखा जाए संख्या के आधार पर तो यह संयुक्त वेंजन को उचारण के अधार पर नहीं लिया जाता है, टोटल यह 35 हो गए और वहां पर तीन आपके ते यह वाले स्वर में, ठीक है, यह रिसी, अंग और अहा, इनको नहीं लिया जाता है, तो दस यह वाई ले लेते हैं, तो यह 10 और वहां पास जो 35 है, इ बामन प्रकार के लिखन के अधार पर, तो यहां तक कहानी क्लियर है, कौन-कौन सा क्या होता है, कोई दिक्कत नहीं, कोई डाउट नहीं, आगे चले हैं, अब इसके बाद कुछ भी देशों से भी आ जाया है, जैसे ठीक है, अर्भी भार्ची लोग आए, जो हमारे देश म और यहां जैसे अचैक करता है, जैसे जाका बते पराकार और प्रकार, संख्या और बढ़न सकता है, की वी देशों से आगर धुनिया को मिला कर के total वेंजनों की संख्या तो 30 होती ہے वैसे पूछे कि लेखण के अधार पर totalrogen वेंजनों की संख्या तो 49 होती वैसे पूछे की उचारण के अधार पर total वेंजनों की संख्या कितनी है तो 35 होती है confirm कोई doubt नहीं न तो लेखन के अधार पर 35 और प्लस 4 संयुक्त बेंजन को मिला करके 49, तो 35 और प्लस 4 ये लेखन के अधार पर, अब पूछले कि विदेषों किसे आए हुए, ठीक है, विदेषों से आगत धनियों को मिला करके कितने हैं, तो 35 उचारन के अधार पर ठीक? विदेशों से आए आगद धोनियों को मिला कर उचारन के अधार पर कितने हैं? तो 35 तो यहाँ पे पहले थे दो और एड हो जाएंगे, कौनसे? ये जा और फा तो टॉटल कित्ते हो जाते हैं आपके 37 तोडल कित्ते हो जाते हैं आपके सैंटिस की तीनों करम आपको याद रखने बांकी सवरों की संखे देख लेना उच्छाण के धार पर 10 लेखन के धार पर 13 तीन कौन से बढ़ गए रिसी और आपका अन और हा ठीक है यहां तर कहानी क्लियर हैं बस यह बेसिक था एक इंट्र से अब किसकी हो गया हो बट अब समझ में आ गया होगा अब चलते हैं थोड़ा सा आगे देखिए यहां पर चलते हैं अब बात करें थोड़ा सा किसकी स्वर की अब यहां पर स्वर क्या है अलग लग करके समझेंगे कि यह स्वर क्या है अब बेंजन क्या है स्वर कित्ते प करने का शारे का सहारा कालों के सब्सक्राइब यह bene धुभिय कर सकते हैं ऐसे वर्ण जिन sarc declaration करने के दूसरे सहारा नहीं लेना पड़ेब स्वतंद्र रूप से बोले जाने वाले वर्ण को स्वर कहते हैं, पर हम परागत रूप से इनकी संख्या 13 माने गई है, मैंने बता दिया कौन-कौन से 13 है, उचारण की दरश्टी से के बलता सी होते हैं, ठीक है, अभी 10 कौन-कौन से हैं, यह आपके सामने यहाँ पर लिखे आपका आहा, यह तीन और बढ़ जाते हैं लिखन के धार पर, बाकी सारी कहानी यही 10 वाली है, ठीक है, यह 10 और तीन जोड़ दोगे तो लिखन के धार पर आजाएगा, ठीक है, आप देखो, अब यह स्वर को हम लोग कई प्रकार से क्लासिफाई करते हैं, इस क्लासिफिक तो दो ही होते हैं, हस्व या दीर्ग, ठीक है, प्लुथ स्वर को भी रखा जाता, अगर पूच ले कि मात्र है, उचारण काल के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं, तो तीन लगाईएगा, हस्व, दीर्ग और प्लुथ स्वर, ठीक है, अब पढ़ते हैं, जिनके उचारण में कम समय है, या एक मात्र का समय लगता है, उसको अपन हस्व बोलते हैं, हस्व मतलब कम, जिसमें कम समय लगे, जिसको बोलने में, उचारित करने में कम समय लगे, जैसे आ, ई, उ, कम समय लगा न, तो क्या हो गया है, यह सारे हस्व स्वर हैं, ठीक है, दीर्ग तो दीरगस्वर की बात करते हैं दीरगस्वर होते हैं जिनके उचारण में अधिक समय लगता है एक दम सिंपल सा कॉइंसेप्ट है पुछ इसमें रॉकेट साइंस है नहीं जिसके उचारण में ज्यादा समय लगे ठीक है दो मातर का समय लगे जैसे आ तो किया थोड़ा ज़़ा करने में थोड़ा ज्यादा संब्सक्राइब यह जिस आपके यह क्या क्या है थूर होता एक आपका प्लूट सवर ठीक है इनके उचारण में दीर्गजण से भी समय लगता है किसी को पुकारने नाटक संबादों में इसका प्रयोग कि आप नाटक वगएरा देखा होगा ठीक है अब उस टाइम पर भगवान ठोड़ ना तो कैसे चिलाते हैं वो बार बार उसका रिपीटीशन हो रहा है ना मतलब क्या होता है रिपीटीशन हो रहा है ठीक है ऐसे चिलाता है उसको रावड बोल देता है तुम तो बाप जाके बैठ जाओ जब नहीं लड़ना चाहिए समझाने जाता है अपने पिता जी को उसका बोलने में तो ऐसा थोड़ी को यह आते हैं- प्लूत रहूँद के उसको बांटा जाता है कहानी कलियर है कोई दिक्कत नहीं मात्रा उच्चारण काल के अधार पर दूसरा देख लीजिए जीव के प्रयोग के अधार पर ठीक है दूसरे प्रकार कवर्गी करण है क्वेस्चन छूटना नहीं चीए भई सब कहीं से भी बन जाए ठीक है बना के आएंगे देखिए मेन काम जीवाग होता है ठीक है जीव का अग्र भाग जैसे ई-ए तो आपने कहा कि जीव का आगे बहला पार्ट की उच्च किया बोल की देखना होगा ठीक है यह यह सवर है क्या कहला आपके अग्र सवर कहलाते है ऐसी मद्धस्वर जीव का मद्धवाला भाग यूच गूगा मद्धवाला भाग कहलाएगा। ठीक है। बात करते हैं पफ्च उस्वर की। पफिछवर क्या होता है। जिन स्वरों के उच्चारन में जीव का पीछे वाला भाग करता हो। आ, ओ, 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 आ, इसमें हमने जीव का पीछे वाला भाग यूज किया। तो जीव के अधार पर भी कटेग्राइज करते हैं स्वर को तीन प्रकार से। समझ में आ गई ना यहां से भी question पूछे बता कि आना है कोई दिक्तत नहीं आगे चलते हैं एक तीसरे प्रकार कभी किया जाता है इसको ठीक है बाटा जाता है मुख द्वार मुख विवर की खुलने के अधार पर पर आपका मुख बोलते समय कैसे खुल रहा है उसके अधार पर भी डिवाइड करते हैं ठीक है तो देखो जैसे पहले होता है विवरत ठीक है विवरत मतलब जिनका जिनको जिन स्वरों को चाड में आपका मुख पूरा खुल जाए आ आ बोलोगे तो मुख बंद कर क्या बोल सकतो बोल के दिखो नहीं बोल सकते हो खोलना पड़ेगा पूरा खोलना पड़ेगा ठीक है तो यह क्या कहलाता है इस प्रकार क्या कहलाता है विवरत दूसरा बात करता हूं अर्ध विवरत जिन स्वरों के उच्चारण में मुख द्वार आधा खुलता है आ ए आओ पूरा नहीं खोलना पड़ेगा अर्ध विवरत कहलाते है इसके बाद क्या आता है संब्रत जिन स्वरोग के उच्छाड में मुख लगभग द्वार बंद रहता है मतलब खुलता है थोड़ी बहुत हावा निकलने बंद रहता है ठीक है उनको क्या बोलते हैं अपन संब्रत बोलते हैं जैसे क्या क्या होता है यह अच्छा इसमें नही से यह हो गया आपके सम्वरत वाले सम्वरत मतलब बंद तो नहीं अद्धा खुला यह पूरा खुला थो थोड़ा सा खुला है समझे रोना यह मतलब दोनों का मतलब तो नहीं है तो इसमें आधा बंद रहता है और इसमें आधा खुला रहता है दोनों में डिफरेंस है समझेगा ठीक है इसमें आपने आधा बंद किया है उसमें आपने आधा पुरा खोल दिया मतलब मुह आधा खुला हुआ है दोनों का मतलब अलग है तो यह क्या है ए ओ और यह आपका आ ए और और आ तो यह होते आपक कुछ लिए मुख द्वार के खुलने के अधार पर स्वरों को कित्ते भाग में भाजित किया गया है तो अंसर बताएगा चार भावकों में यह जो मैंने सामने आपके टेबल ओपन कर रखी यह यह डियाग्राम ओपन कर रखा है यह बहुत इंपोर्टन्ट है यहां से आपको यह डा ना मा चुछ लोग नाख से बोलते हैं यां में क्या अधो आपकी नासी का पर जोर पढ़ रहे हैं समझ रहां ना उखना यह ठीक है दूसरी बात करलें दंत नुन दंत से उच्छारित होने वाले और जिनको वर्ट से वोलते हैं यह सब आपके अधनत मोल होते हैं अ बहूत देखोता है आपका दंत क्या होता है यह होता है नहीं कुल मि बात इतनी है के वर्णों का उचारण का उचारण कहां से होता है तो इसके अंदर स्वर्ण भी है और वेंजन भी है दोनों खुड़ेगा कि कौन सा वेंजन और स्वर्ग कहा से चारित होता है बहुत इंपॉटन्ट है यह टेबल बहुत ज्यादए इमपॉटन्ट है question यह टेबल है देबल आपको ठीक है बहुत इंपॉटन्ट पढ़ लेना अच्छे से तो देखो दन्त से तावर्ग और और पा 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 तो देखे रों ओट का सारा ओट चिपकते हैं आपका ठीक है पा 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 बोल रहे होता है दोनों ओड जब झिपकेंगे तरह निकलेगा ऑगे तो यह क्या है ओट होते हैं आपकी is प्लस कंट से, इसके बाद देख लीजी थे, कंट से, केवल कंट से तो आ, आ, आहा, कावर्ग, हावर्ग, ये जो होते हैं, आपके एक कंट से निकलने वाले वर्ण है, कंट और तालू-तालू ये वाले पार्ट को बोलते हैं, ये जो आपके अंदर वाले पार्ट है, इसको ये वाले पार्ट, ठीक है, ये, ओके, ये, ये वाले पार्ट को तालू बोलते हैं, ये, जो आपके मुह का ये उपर वाले पार्ट होता है, इसको तालू बोलते हैं, तो कंट और तालू से, ए, यह आपका कंट्र तालू से कंट्र तालू से कंट्र तालू से कौन से ए और वाला तालू से कौन सा है तो ई चा वर्ग या और सा यह जो है इनको कहां से निकलते हैं यह तालू से निकलने वाले हैं ठीक है ई ई चा अब देखो खुद बाइबरेसन आएगा कोजी बोलो खुद सर पे जूर आएगा ये जो मैं आपको कम्प्रेट यह बता यह बहुत important इसको आपको जरूर याद रखना है आगे चलते हैं एक तो इसके बाद में छौथे प्रकार का भी इसके इन्दर वर्गी करण है होटों की स्थिती की अधार पर जबंप शबताना न ही वाल हाल है वह बहुत कुछ कोई कर मतलब होता है जन सवरों की ऊचारण में होट ब्रत मुखी या गोला कर नहीं होते हैं आहिए तो में पूला कार नहीं होंगे नारमल रहेंगे, a e a a कुछ हुआ !! नहीं हुआ !! नारमल तरीक एक हउट है हमारे ! ऐसे को क्या बोलते है पन प्रॉट्सथिस बोलते हैं क्या बोलते हैं LAWRAT मुख्यो बोलते हैं क्या बोलते मोणते हैं स्थिति के अधार पर दो प्रकार से ठीक है इनको भी याद रख लेना आगे देख लीजिएगा हवा के नाक वा मुह से निकलने के अधार बहुत प्रकार के नाक से निकलती है आपके अगर हवा ही तो है जो धनी को ट्रांसफर कर रही नहीं चैक है आपने बॉल्ड है कि सके माध्यम से जो हवा के बार्टिकल है आप है समझ रहो थोड़ा सखस्यान्स हो निरवाद में न ह्सक्ट निर्वाद में शुब्च मेदों पहां करने कि युद्यू धाब कर रहे कोगा था अब heaven गुँ मोसर निकल रही है कैवाम मौकिक व्हार है समझ रहे के ब्रेब मुं रहे अब नाक से भी निकल रही तो अनुनासिक है बस सीधा अंतर है ज्यादा है नहीं कुछ इसके अंदर अन औ यह सब भी क्या कहलाते हैं अनुनासिक स्वर कहलाते हैं तो इनको भी आद रखना है पांचमें प्रकार का कटेगरीशन है इसके बाद होता है घोसत्त के आधार पर लड़कें के थोड़ी सी ज्यादा होते है यह है ठीक है कि अb até पत्त्री होती है रस्वारतंत्रियों में कबंपन के टा कि गो focus होता है सवर्तंकित्रों में कमपन के कारण होता है में स्वास का कमपन होता है तो सगहोस धुनिया उत्पन होता है जैसे आप कुछ बोलते हो अगर बोलने से सवार्तंत्री में स्वर तंतरी बोलते हैं आगर नहीं हो रहा है तो आपका उसे अग्होस अगोष दूनिया है कि अगोश धुनिया है जी सब्सक्राद कर दो एक़े ज करता है ह Вам अब हवा कहाँ से निकलती है देखिए अगर आप कोई वर्ण बोलते हैं तो हवा अगर जादा निकलती है तो उसको बोलेंगे कि यह महाप्राण है और अगर हवा थोड़ी कम निकलती है तो उसको बोलेंगे यह अलप प्राण धोनी है समझ रहो दोनों अंतर हैं दोनों खेल हवा का है सिदिज़ी इस अगर आप कोई वर्णव रहे हैं और हवा कम निकल रही है बोलते समय हवा निकल है तरदेh सदेगी थो इटो ने तरुक होगा हवा के थूर होगा ठीकिर मतलब वा निकलेगी और हवा अगर जादा निकल रही है तो वह उगो धोनी कहलाएगी महा प्राण और अगर हवा कम निकल रही है स्वार को बोलने में हवा ऩुष स्वार होते है उनको चाड़ित होने में हवा कम प्राणतों प्राणतों के अधार पर क्या है अल्पप्राण Complhip में निकलने के अधार पर समझ में आगी कहानी यहां था, कोई दिक्कत नहीं न, तो प्राणत के अधार पर समझ में आ गया, इसके पहले क्या अधार पर घोसत, तो मतलब स्वर तंत्रियों में कमपन, अगर कमपन हुआ, तो मने सघोस नहीं हुआ, तो मने अघोस, clear कहानी, आगे चलें क्या, ठीक है, अब यहां तक तो कहानी खतम हो गई स्वर की, यह स्वर का किस्सा खतम, ठीक है, तो I think आपको स्वर समझ में आ गया होगा, ठीक है, स्वर की कहानी हो चुकी है, the end, ठीक है, स्वर इतना ही है, अब यहां से स्टार्ट करेंगे विंजन, तो विंजन पर चलते हैं, स्वर I think आपको समझ में आ गया होगा, अब देखो विंजन क्या है, स्वर की सहायता से बोले जाने वाले वर्ण को विंजन कहते हैं, मैंने बोला कि अगर आपको स्वर बोलना है, तो किसी की सहायता लेनी की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको विंजन बोलना है, का बोलना है, खा पर मिला होता है आके बीना वेंजन का उच्चारण संभाव नहीं है प्रमपारागत रूप से अगर देखा जा तो 33 माने गई है ठीक है दो अड़ा और अड़ा को जोड़ दे जिनको अपन द्विगुण वेंजन बोलते हैं तो इसकी टोटल संख्या हो जाती है आपकी 35 ठीक हे 49 याद रखिएगा तो चार संभ बंजन लेखन का दार पर और आजाते है अब देखो वेंजनों का भी कई प्रकार से वर्गी करण किया जाता है ठीक है जैसे इस अन्कर वेंजन के लावा होता है आपका अन्ता है इस्थ वेंजन और आपने पढ़ा उसम वेंजनों इस जिन वेंजनों को उचारण आप करें, वो वेंजन मों से निकलते समय किसी भाग को आपके मों के किसी ने किसी हिस्से को टच करते हुए निकले, तो ऐसे वेंजन को बोलते हैं अपन इस पर सी वेंजन, ठीक है बहुत सिंपल इसका explanation है, जिन वेंजनों का उचारण करते समय हवा फेफडों से निकलते हुए, हवा भई है हवा फेफडों में बढ़ी है ना, जब आप बोलो के तो वही अलबूरी में हवा भड़ी वही से निकल कराएगी आपकी स्वरतंतु से टकराव करा के जो आप बोल रों निकलेगे, जिन वेंजनों का उचारण करते समय हवा फेफडों से निकलते हुए, मुख के किसी विसेश इस्थान, अब मुख में कौन से विसेश इस्थान है, एक तो कंठ है, तालू है, मूर्धा है, दात है या ओंठ है, यही पांच कलाकार है, समझ लिए अच्छे से, कंठ है, तालू है, मूर्धा है, दात है और ओंठ है, अब मोंके लाब और भी कुछ है क्या नहीं ना यहीं पांच चीजें इन में से किसी से टकराक निकलेगी वहावा ठीक है इन में से किसी से टकराक निकलती तो उसी इस दास से निकलती तो दंत वर्ग बोल देंगे ठीक है तो उन्हीं से टकराने के अधार पर इसको क्लासिफा निकलता है तावर्ग आपका दंद से टकराक निकलता है तो पूरे वेंजन को इस पर्स के अधार पन मने हवा कहा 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 टच करके निकल रही है मूह के किसी हिस्से से उसके अधार पर इस प्रकार चेक लासिफाई किया जाता है तो मैंने आपस complete वेंजन को एक टेवल के फॉर्म पे रखा हुआ है यह बहुत इंपॉर्टेंट है समझेगा क्या क्या अपने बताया है कुल मिला के पांच कलाकार है मों के अंदर जिनसे टकरा करके हवा थेपड़े से निकली और इसे टकरा के बाहर आएगी इनसे टकराएगी इसी के धार प कैसे समझ सकते हो तो कंठ को कंठ वर्ग ताल वर्ग मूर्धन वर्ग दंत वर्ग और उस्ट वर्ग बूलते हैं उचारण के स्थान क्या है कंठ कंठ से उचारित हो या कंठ से टकराके निकले ताल लेने की तालों के भीतर वाले जो उपरी हिस्सा होता है उसको तालू बोल ऐ मैं ठीक समघोस अर्याभी सुञोर जाएंगे तो पर स्वर्तंतु में कमपन और अगहुष समघोस में नीञा हुगा स्वर्धय अंसिक्ट ज्यादा हवा निकले गी तो फिर वह महा प्राण है कम प्राण है दोनों तर revision के किये इसमें के दि गई गाई है अघोस मतलब एक वलोडशनत्म प्राण हे कम प्राण हे मने हवा भी कम निकलेगा ओर हे सक और दो सबस्क्राइब तो कंपन जादा दूसरी हवा भी ज्यादा निकलेगी सगोस हवा कंपन जादा अल्प प्राण हवा कम नाशिक नाक में ध्वन आएगा नाक वाला पार्ट यह समझ गया ने यह टेबल समझ में आगे आगे आप देखते हैं इसका क्या क्ण्ट से निकलने वाल यह खोरो प्राण निकले लाका कंपन नहीं हो रहा आप इसमें देखें आप तो खान ऑब भी घया और भी भेंग कर निकले गई तो यह आपका सग्छोस भी है महा प्राण भी है और साथ में निकला यह कंठे वर गई और और आपका अंगा में तेनों चीजह सअगो से मतलब होँ बाइब्रेशन हो गयां अंगा वह नाब्रेशन आलपराहं मतलब मनिकुर्ण आंगो थालेट जब भी बोलोगे तो उपर आपको ऐसों ही चा कुछा ौगा खाईест कीज़ट अगर आपने चाब ला तो हभा कम निकली है तो हाट नहीं हुआ याओ तो हभा निकल से जा की हें गयो हब भाहा हुआ जादी हाँ भाहा जाना की बात करओं तो है क्षए सप्केरल और स्वर्द्छा समझ में निबात यहां से इसे भी कुछ ले आता है कि बताई यह कंठवर्ग में अगोस और अलब प्राण कौन सा है का अंसर ठीक है कंठवर्ग में सगोस और महाप्राण धोनी कौन सी यह घाव अंसर होगा ऐसे पूछ सकते हैं याद रखना है बहुत ही जी है एक आप जब कोई बर्ण बोलेंगे, अब बर्ण मतलब कोई सा, वेंजन की बात कर रहे हैं, बड़ी बर्ण दो ही है न, स्वर और वेंजन, स्वर का पढ़ लिया, वेंजन की बात कर रहे हैं, तो जब भी आप कोई वेंजन बोलेंगे, ठीक है, तो उसका मतलब यह होगा कि स्व आपको vibration नहीं मिलेगा, जैसे देखो, वो सारी धुनिया अगोस कहलाएंगे, टेबल में देख सकते हो आप, देखो, ये मालो, ये कौन सा का वर्ग कहलाता है, ये आपका चा वर्ग है, ये टा वर्ग है, इनका पहला वाला, तो पहला यही है न, अब ये दूसरा है, दूसरा हो, ठीक है, जैसे हर वर्ग का तीसरा, चौथा और पाचमा, तो वर्ग में चलते हैं, जैसे मैं गया यहां पे, का वर्ग में चला गया मैं, ठीक है, ये वाला का वर्ग है, का वर्ग का तीसरा, चौथा और पाचमा, तो तीसरा में गा है, फिर गा है, और अंगा है, तो आ इसके साथ नहीं सारे वर्गों में हो गया सभी वर्गों में कर्साइश इसा यी거aks सिंपल सेथीध्य पहला दूसरा सगोस त्षवरी पहला दूसरा अघ्योस मने नहीं होगा तीसरा चौथा पाच्प सघोसमेनी खोड़ी सिवथ इसके बाद प्राणत्य मतलब हवा कितनी निकलेगी अब हवा कि वह इसाब से देखलो जिन वेंजनों के उच्चारण में मुक से कम हवा निकले ऐसे कम हवा कौन सा कौन है अलप प्राण है हवा निकलेगी बिना ठांसफर ही हवा से होना है वकर मेंव We Na पहला तीसरा और पाच्मा वेंजन देख लीजे टेवल को उठाके ठीक है यह यहां पर आ जाते हैं थोड़ा इसको रेज करते हैं बहुत ज्यादा इसके अंदर मैंने कुछ-कुछ लिख दिया है तो इसको भी रेज कर लेते हैं पहला तीसरा और पाच्मा खड़वर देखि कम निकलेगी जैसे जेसे अंगा और वैसे ही दूसरा और छो डूसरा और जर्य महा प्राण होता है किसी मी बखका जिसको बोलने में हवा फर किल GG Season Snow gent घर को बीजिन hierarchy चैनल जिन दोंतले मुख से अधीख हवा निकले बिंचार में हो कुछक यह चार्ण में हकार हा की दोनी सुनाई रूप दे हर वर का दूसरा और चौथा कहानी क्लियर है कोई रिक्कत नहीं इसके बाद आता है आपका एक और विंजन जिसको बोलते हैं अंतह इस्थ विंजन ठीक है अंतह इस्थ विंजन जिन वड़नों का उचारण परामपरीक वड़न माला की पूर्गाई मिलआ जब रूप रहते हैं उनको अंतह उस्थ में ठीक है अनतो पूरी तरह से मिला जूला रूल्प हैं थीक है समझह रहा है आधा वाला है दोनों थे हैं पर दोनों इसके अंदर ध्वनी जो कभी स्वर्व हो कभी विंजन हो ठीक है ऐसी धुनी हो इनको क्या बोलते है निये होते हैं जैसे रा एक इसके अंदर अंथा इस्थवेंजन के अंदर एक रा भी आता है ठीक है लुंटी जिसके उचाड में जीव तालू से लुड़ा करें जैसे रा आज यसे बोलो रा तो रा बोलने में आपका जीव लटक जीव एकदम लटक जाती है गलती है अर्व एक प्रकार का अंता है इसके बाद लाग बढ़िया जीव के पार्स बगल से निकल निकल गई हुआ कट मारक निकल गई हवा एकदम जीव को ठीके लग इन हवा ने इदम आई यूग कटमार के जीव से बगल से निकल गई हवा ठीक है तो ऐसे क्या बोलते हैं पर इसके उचाड में हवा जीव के पार्ष बगल से निकल जाए ठीक है तो वो क्या होता है आपका अन्ताइस्था तो अन्ताइस्था वर्ग में चार बढ़ना आते हैं य तो टोटल वेंजन जो हमने 35 प्रकार के पढ़े तो उसको अपने किस प्रकार में बाढ़ दिये 35 प्राड़त प्राड़त के अधार पर बाढ़ दिया अन्ता इस्थ वर्ग हो गया अब लास्ट में बच गया आपका उस्मिया संघर्सी वर्ग ठीक है एक क्लासिपिकेशन और बच गया उस्मिया संघर्सी वर्ग जिन वेंजनों का उचारण करते समय वायू किसी विसेश इस्थान पर घरसाड या रगड़ उत्पन करे आप बोलो तो मतलब समद्रों पुरे सरीर में तनमन में गर्मी पैदा हो जाए तनमन में नहीं मतलब कहीं नहीं पैसे उसमा का ह सब्नक्राइब का है एक है की से नहीं मतलब मठाइब म hilar कर निकले वह कहीं किसी विसेश इस पार्टस रगड़ करके निकले उसको बोलते हैं सब्राइब अब इनकों दिखाओ यह क्या है किसी विशेस पार्ट से थोड़ा सा रगड के निकल रहे हैं कौन कहा कहा से रगड के निकल रहे हैं यह तो बताव सर जी ठीक है यह तो समझ में आए जैसे यह सा होता है यह तालू से रगड के निकल रहे है तालू से आपके तालू वाले पार्ट से ठीक है जो को है यह मुर्धा से निकलता है मुर्धा के मुर्धा सा और यह जो आपका सा होता हए loves कि ओपर्वाला पाटी में सुझा दंदर वाला पट उसके मसुंरा सब्सस्ता निकलताह दंत तो मुल्यमसूरा तंत मूल्यमसूरा ठीक है इसके बाद होता है आपका हा तो हा किसे टचुरा भई हापका बिसिकली कंठ के भीतर वाले पार से निकलता है ऐसा हा कहीं पर टचे निए अंदर से कंठ के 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 अंदर से तो आप जानतों तालुक के वर्ग है मूर्धा का मूर्धन वर्ग है दंत मूल का दंत्य वर्ग है और कंठ का कंठ है समझदार है ठीक है अब यह जो सारी धनिया होती है ठीक है यह जो सारी धनिया होती है यह वाली यह सब क्या होती है यह सभी आपकी अगोस और महाप्राण होती है अगोस मतलब बाइब्रेशन तो नहीं होगा आप इनको बोलोगे और धनिया हवा बहुत ज्यादा निकलेगी तो सारी धुनिया क्या होती है अग्होस और महाप्राण होती है यह बात भी आद रखनों उस में संघर्शी वाले कॉनसी अग्होस या महाप्राण होती है और यह अन्ता हिस्था वाली सभी क्या होती है यार अलावा सा यह सभी क्या होती है यार अलावा जो सा है आपकी ठीक ह हाँ यह आपके क्या कहलाती है यह आपकी सभोस और अलपराण है मतलब इनको आप बोलो को तो बाइब्रेशन होगा ठीक है यह लाइब्रेशन होगा सभोस और आपका अलपराण है अलपराण है ठीक है तो यह आपके सभोस और अलपराण है ओके तो यह अंता ही स्था आपके सभोस और अलपराण कहलाते हैं और यह आपके उसमें वाले क्या है अगोस और महापराण कहलाते हैं ठीक है अगोस और महापराण कहलाते हैं ठीक है एक और होता है एक भी से इस प्रकार को और होता है ठीक है जैसे क्या है उच्छिप्त विंजन जिसको बोलते हैं उच्छिप्त विंजन इसको भी नोट कर लो है यहां पर नहीं लिखा हुआ है चलो मैं एक च्छिप्त लिखता हूं इसको ध्रोस है यहीं है कि 삼ंट शें तीन हville शे शें जी 12 वरकार को होता है इसके अंदर बेसे कली क्ली क्या आते आज़ाय अपके आड़ा और यबह आते है Caitlin अड़ाय वाल यिए वाले तीका ह⁉-कै इसके अंदर क्या होता है यह बिसिकली जिसके उचाड में जीब पहले उपर उठता है फिर मूर्धा से इसपर्स करके फिर जटके से नीचे निकलते से अड़ा उड़ा उड़ा फिर उपर उठा फिर नीचे जटके से बाहर निकलता है यह आपके उच्छित बिंजन के लाते है जीब पहले उपर उठ उपर उठने गवाद मूर्धा से करके कहा से करेगा उपर गया तो किस से करेगा मूर्धा से ठीक है फिर जटके से नीचे आएगा जटके से नीचे आता है अब यह सब माइंड मैं बना के बढ़ा दे रहूं बांकि आप लोग इतने समझदार हो इंजीनियर से उठेगा मूर्धा से टकर आएगा और इसके बाद क्या जटके से नीचे आएगा तो ऐसे जब यह वंजन निकले उसका बोलते हैं अपन उच्छ और किस प्रकार के बिंजन थोड़ा वो भी लिख लो क्या ही अब क्वेश्चन तो नहीं चूटे यार इससे है ना अगर ड़ा के बारे में पूछे तो ड़ा के बारे में लिख लो आप ठीक है ड़ा के बारे में जो भी है लिख लो यह क्या होता है आपका यह आपका मूर् सघोस और अलप प्रना है और सघोस मेनने सब्सक्राइब अलप प्राण में हवा कंसले है ऐह générकलें है चलो आगे और देखो यड़ा हो गया उड़ा के बारे में लिख लो थोड़ा से उड़ा के बारे में थोड़ा से और लिख लो ठीक है ये भी एक प्रकार का मूर्धन ही होता है मतलब मूर्ध इस तार से ही निकलता है आपके मूर्धन हो गया ठीक है मूर्धन वरक है फिर होता है complete इसका ठीक है ओके है कि अगर कुछ आगत वाली भी होते हैं विदेशी वाली ठीक है उनको भी एक बार देखे लेते हैं चलो कहां पर बता दूँ यह तो जब बर गई इसमें यहां फिलेक देता हूं चलो को जो कुछ आगत वाली होती है ठीक है वैसे उनसे कुछन आज तक पूछा नहीं गया है बटमान लोग पूछ लेता है तो इंपोर्टन बन जाएगा अगर पूछ भी है तो ठीक यहां पर लिख देता हूं आगत जिसको अपन विदेशी बोलते हैं ठीक बिसिकली यह उनके इस के नहीं संसे जडिये यहला नहीं पॉलन शेंग के नीचे यह एक प्रकार का नुकता लगा निक्ता बोलते है यह जanyard होते हैं इंवे सिए कौन-कौन से हैं नलीगे बस याद रखें अगर कभी करा जाए न तो टिक मार दे क्यांच टो ट候 तो A ऐसे जिसे का के बारे में बोलों तो मैं अगर इसके बारे में अगर बोलूं मैं यह इस परसी और कंट होता है आपका कि इस परसी कहाँ से कंट से है टेक है जिस से कंठा था ठीक है कंठ से होता है कंठा कंठ से होता है और प्लस अघोस और अल्प प्राण है ठीक है से अघोस और अल्प प्राण है कि अल्प लिग्दिए अल्प नतर समझना अल्प प्राण है खाकि अगर बात करो मैं ठीक है कि बात करो बाकी सारी जितने सब ईसमार संगरसि वैंजन है सभ जाने सभी व और फेट बाकी कुछ अलग लग जगए से यह से निए बने दोनों कप से हैं यह वाला भी कप से है कंट से निए चलो थेक यह वाला कंट से आपका यहां पर साफ साफ ने दिख रहा है कोई निसको दिख रहा चलो यह कंट से ठीक है और अब इसको में काम करता है तुले कर चलो प्राएंगे इसमें करवा देंगे इसको कि अधिक इसको करें प्राइब करते हैं इसको अधिक इसको भी अधिक इसको कब्ने शोपने दूंद कर आगाध और रहीत धुलियां उत्ते जाद इंप्राइब नहीं है कि अगर दुनिया और कौन कौन सी होती है यह ठीक ही टॉपिक चल रहा है तो पहला थो गया आपका का खा गा घा ठीक है यह सरी धानी जा होता है जा और अपका अपका होगे यह राग वान की लिक्शर फ्यमा डेखों क्या क्या होते हो Chief क्या होता है आपका आपका क्या सबस्वत तो इस पर्सी करेगा एगा का तो बाकि सबनेजम के का इस फर्स से मतलब गींदार से निकलें और इस निकलेंगे इस परसी थे करको निकलता है ते लियाक सहाइज निकलता हुए दूस्रा वाला है आपका ठीक है, कंट से है ठीक है, तीसरा वाला भी आपका कंट से है, ठीक है, तो तीन तो कंट से हो गए इसके बाद जो चौथा और पाचमा है ठीक है, एक वर्थ से है, ठीक है वर्थ से है, और एक आपका तालू से होता है है एक उता है अपका डं तोस थे अब इनके बारे में चाल और में लिख लेते हैं यहां पर समझ में आगे वर्ग कौन से है है This means What === और ये दन्तोस्त अब ये कौन से वर्ग आगे अब लिख लेते हैं कि ये किस प्रकार के धूनुएं तो पहला तो आपका अगोस धूनिहे तो यह अगोस है, साथ में अलप प्राण है, ठीक है, अगोस है और साथ में अलप प्राण है, इनका मतलब आप समझते हो, ठीक है, इनसा भी का मतलब समझते हो, इसलिए मैं बता नहीं रहूँ है, अपर अगोस मतलब क्या है, ठीक है, इसके बाद यह आपका अगोस और महाप्रा कि सभोंष और अलप प्राण। इसके बाद सभोंष और अलप प्राण। ने ये वाल भी है और फिर यह आपका सभोंष और अलप प्राण। अगोष एंड अल्प प्राण ठीक है एंड आपका ये और कुन सोत है अगोष एंड महाप्राण अगोष एंड महाप्राण ठीक है तो आपके सारे होगे पस इतना याद रख लिने है यार बहुत है यह उतना ज़्याद इंपोर्टन भी नहीं था पर हां कभी-कभी पूछ ले तो ठीक है तो आसा करता हूं आपके बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा इसकी पीडियाप आपको एजटीज मिल जाएगी जैसा इसके अंदर लिखा है ठीक है वैसे एक दम मिल जाएगी जो ज अपन ने सारा कुछ करे लिया है हाँ एक चीज और बच जाती है जो कि है आपका हिंदी भासा का भी कास जो कि खुद में एक बहुत बड़ा टॉपिक है और कुश्चन वहां से बने नहीं है तो मैं एक लेक्षर आऊंगा लास्ट में लेकर कि सारा निसकर्स लेकर कि कहां स कुश्चन बन सकता है आधे घंटे के लेक्षर और उसके अंदर निसकर्स तहस्तारा दे देंगे ठीक है तो इस प्रकार आपके हिंदी हो जाएगे कम्प्रेटली फिनिस बहुत अच्छे से पढ़िए पढ़ते जाएए कोई दिक्कत हो पूछ ये बताएंगे ठीक है आग